इस आदमी के हाथ में हमें पेपर दिखता है, पर जैसे ही तूजी उसको पकड़ लेता है, तो नहीं उसके हाथ में पेपर होता है, और नहीं वो पेपर जमीन पे कहीं हमें दिखाई देता है, इस रूम में शिवा के पीछे अंधेरा होता है, पर जैसे ही कामेरा का एंगल ब साइकल लेकर जा रहा होता है और यहां पर बच्चों के पीछ कोई भी गाड़ी हमें नहीं दिखाए देती पर अगले ही सीन में बच्चों के पीछ गाड़ी आ जाती है और साइकल वाला आदमी वहां से गायव हो जाता है गाड़ी के साथ साथ हमें यहां एक डश्ट बिन भ गायव हो जाता है जब पारो की पर्स चोर चुरा कर ले जा रहा होता है तब शिवा चोर को मारता है पर ध्यान से देखने के बाद हमें पता चलता है शिवा ने चोर को छुया तक नहीं होता है चोर पर्स चुराने के बाद पारो को एक बार फिर से पर्स लाकर दे देता है प अंटी जी के पर हमें दिख जाती है इस साइड से देखने के बाद हमें यहां कोई भी गाड़ी दिखाई नहीं देती पर जब कैमेरा आगे से दिखाया जाता है तो बाप जी के पीछे हमें यह गाड़ी दिखाई देती है शिवा जब पहली बार लड़की से मिलता है तब त स्टैंड से यहां आजाते है और विक्रम इस कूड़े के कचरे में पड़ा होता है यहां आदमी उन लोगों को यहां से बुला लेता है फिर हमें दिखता है कि शिवा उसी बोस्टप से आगे जाता है और इसी कूड़े कचरे के धेर के पास ही थोड़ी दर पेले यह सब शिवा आड़ बजे बाहर जाता है और दो बजे वापस आता है पर जब शिवा विस्तर पे सोता है तब उसके साइड़ वाली घड़ी में हमें 11 बच कर 35 मिनिट हुए दिखाई देते है इस बेंच पर हमें पंचिंग बैग दिखाई देता है पर जब पारों आती है तब व आया पैर पकड़ा हुआ दिखाई देता है विक्रम राठोड इतनी ऊपर से नीचे कुदता है पर उसे कुछ भी नहीं होता यह कुछ समझ में नहीं आता इस जनरेटर के पास गाड़ी खड़ी होती है पर दूसरे सीन में यह गाड़ी अचानेक से गायव हो जाती है विक् सीन में यह बैग गाड़ी के लेप साइड में होता है पर कैमेरा जिसी पास जाता है तो वो बैग गाड़ी के राइट साइड में हो जाता है विक्रम की गाड़ी यहां होती है उसके आगे एक बेल गाड़ी भी होती है पर अगले ही सीन में वहां एक भी बेल गाड़ी हमें जब बाप जी का बेटा राठोड को पकड़ने के लिए आ रहा होता है तब उसके पेर में सैंडल होते है पर जैसे ही वो गिर रहा होता है तो उसके पेर से अच्छानेक से सैंडल गायब हो जाते है और फिर फासी लगने के बाद एक बार फिर से उसके पेर में सैंडल आ जात जब विक्रम उसकी कले से बेल्ट निकालता है तो वो पेट के बल गिर रहा होता है पर दुसरे सीन में हमें वो पीट के बल गिर रहा होता है ऐसा दिखाया जाता है इस सीन में विक्रम की वरदी पर बहुत सारा खून होता है पर अगले ही सीन में वरदी पर खून की कुछ ही बूंदे हमें दिखाइं देती है यह आदमी यहां होता है इस आदमी के आगे दूसरे सीन में यहां अजाता है उस आदमी इसके इतनी दूर हमें कुछ भी नहीं दीखता ना-ादthe Cartman कोई गंटेurner पर अगली सीन में वहाँ शिवा आ और कंटीनर का पिछला हिस्सा भी हमें दिख जाता है अभी बाप जी और उसके आदमी जिन गाड़ियों से आ रहे होते हैं वो गाड़िया खिलोनी की तरफ फट रही होती बिना किसी हतियार के बिना किसी बॉम के या बंदुग के इस सीन में यहां बाप जी के पीछे कोई न उसका बाट काया जाता है तब हमें दिख्ता है कि शिवा के राइट सइड में कोई भी जक मनी होता और कहीं सा भी खून नहीं निकल रहा होता है और ड्रेस भी वेसी की वेसी होती है है कहीं भी फट्टिες हुई हमें नहीं दिकाए देती ही अगर आपको हमारे वीडियो यह आप आमें कमेंट्स करके बता सकते हैं और अगर अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर कीजिए अगर आप हमारे वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक कीजिए और अगर आपको हमारे ये वीडियो यूटूब पर देख रहे हो तो हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद